नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आ रही है कि आप लोग का Bihar Board का जो स्क्रूटनी का रिजल्ट है बारहवीं वालों का, उन लोगों के लिए खुशखबरी है कि उन लोग का रिजल्ट बहुत जल्द किसी वक्त जारी हो सकता है रिजल्ट। तो इस खबर पे बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो देख लेते हैं कि आज की ये न्यूज़ क्या है कि कब आ रही है आपका रिजल्ट। तो सारा कुछ डिटेल में जानेंगे, कितना मार्क्स किनका किनका बढ़ा है और किन किन लोगों का मार्क्स कम भी हुआ है। तो देख लेते हैं, सब कुछ देखेंगे आज की वीडियो में। तो यहाँ देख लेते हैं कि किस दिन आपका रिजल्ट जो है वो आ रहा है, सब कुछ देखेंगे, ठीक है। यहाँ देखिए कितने मार्क्स बढ़े, यानी कि बहुत लोग पूछ रहे हैं सर कितने मार्क्स बढ़ने वाले हैं, क्योंकि अब जो है आखिरी राउंड है, आखिरी राउंड चल रहा है और कंप्यूटर लगाकर पूरा रिजल्ट चेक कर दिया गया है, क्योंकि जो भी मार्क्स के बार कोड थे सब कुछ को जहाँ पे आपका स्क्रूटनी का कॉपी चेक हो रहा था वहीं पे कंप्यूटर लगाकर सब कुछ किया गया है। तो कितने मार्क्स बढ़े हैं सब कुछ यहाँ पे जान लेते हैं। और क्या 10 से ज़्यादा नंबर वाले हो जाएंगे फेल, यानी जिनके 10 से ज़्यादा नंबर थे क्या वो फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो सब कुछ देखेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि आपका कितने मार्क्स बढ़े हैं। मार्क्स बढ़ने की बात की जाए तो जिन लोगों के, देखिए इसमें कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनके 15 मार्क्स भी बढ़ गए हैं, तो उन लोगों को बोला जा सकता है कि वो बहुत अच्छी किस्मत वाले हैं, ठीक है। बोलने के तो लोग यही बोलेंगे कि अच्छी किस्मत वाले हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। उनके मार्क्स Bihar Board खुद से नहीं दिए हैं, उनके जेन्युइन मार्क्स हैं, यानी उनका मार्क्स गलती से कम चढ़ गया था, उनके रियल मार्क्स उतने थे। तो ऐसे देखकर कोई शौक नहीं हुई है कि किन्हीं के 20 बढ़ गए हैं, किसी के 15 बढ़ गए हैं और आपका नहीं बढ़ा है, ऐसा मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। जिनके मार्क्स बढ़ रहे हैं ना, उनके ओरिजिनल मार्क्स बढ़ रहे हैं, और जिनका कम रहा है, ठीक है, उनका हो सकता है कि गलती से ज़्यादा चढ़ गया होगा, इस वजह से कम रहा है। तो बस ये तो बस अब क्लियर ही हो जाने वाला है कितना मार्क्स बढ़ा नहीं बढ़ा। तो सीधा से मैं बता दूं कि नॉर्मल जो एवरेज मार्क्स बढ़ा है वो आपका 8 से 10 मार्क्स सभी का बढ़ चुका है, ठीक है। सभी का नहीं बोलेंगे, लेकिन बहुत लोगों का 8 से 10 मार्क्स यहाँ पे बढ़ा है, और कुछ लोगों का जो है 10 से ज़्यादा 15-20 मार्क्स भी बढ़ा है, लेकिन वैसे लोग बहुत कम है जिनका 20 मार्क्स बढ़ा है, ठीक है। तो अगर आपका 8 से 10 मार्क्स है तो आप 100% श्योर हो जाए कि आप पास हो चुके हैं। अगर 8 से 10 मार्क्स कम है और आपने अप्लाई किया था स्क्रूटनी के लिए, तो आप बिल्कुल 100% गारंटी के साथ श्योर हो जाएं कि आप इस बार पास हो गए हैं और बिल्कुल खुशियां मनाने के लिए तैयार हो जाएं। अब बात कर लेते हैं क्या 10 से ज़्यादा वाले नंबर वाले फेल हो जाएंगे, क्या उन्हें कंपार्टमेंट में बैठने का मौका नहीं मिलेगा, तो यहाँ देखिए, कंपार्टमेंट में वैसे लोग ही बैठते हैं जो बिल्कुल फेल होते हैं, यानी एक या दो सब्जेक्ट में उनका क्रॉस लगा रहता है। जिनके मार्क्स कम हैं वो कंपार्टमेंटल का एग्ज़ाम नहीं दे सकते, यहाँ पर ये चीज़ जान लीजिए, ठीक है। यानी जो क्रॉस लगा हुआ है तीस नंबर से कम जिस सब्जेक्ट में मार्क्स है वही लोग कंपार्टमेंट में बैठ सकते हैं। तो दस से ज़्यादा नंबर लाने वाले, मेरा कहने का मतलब है दस से ज़्यादा मार्क्स से जो फेल थे उन लोगों के मार्क्स बहुत ही कम ही बढ़े हैं, ठीक है। कुछ लोगों के बढ़े हैं लेकिन मैक्सिमम लोगों के दस से ज़्यादा मार्क्स से जो फेल हो रहे थे उन्हें वैसा ही रिजल्ट सेम टू सेम रखा गया है, उनमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, ऐसा सूत्रों से खबर आ रही है। तो यहाँ हम लोग बिल्कुल सब न्यूज़ देखेंगे। अब आपको सीधे न्यूज़ पे ले चलते हैं, जहाँ से जो न्यूज़ आ रही है सीधे मैं वहाँ पे ले जाता हूँ आपको। देखिए यहाँ पर साफ बोला गया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति बारहवीं स्क्रूटनी जांच पूरे होने के बाद, यानी बारहवीं की जो स्क्रूटनी जांच है वो पूरी हो गई है। और यहाँ देखिए इस सिलसिले में बोर्ड ने निर्देश दिया है कि 20 जून तक बारहवीं को स्क्रूटनी की जांच मूल्यांकन कॉपी पटना भेजी जाए, क्योंकि कंप्यूटर से जांच हो रहा है और सब कुछ कॉपी जांच करके कंप्यूटरकृत किया जा रहा है, यानी कंप्यूटर पे चढ़ाया भी जा रहा है, ऐड भी किया जा रहा है और सब कुछ जो फाइल रेडी करके पटना को सबमिट कर देना है 20 जून तक, यानी 20 जून तो आज आपका 20 जून हो गया, यानी आज आपका सबमिट हो जाएगा, बिल्कुल सब कुछ रेडी हो जाएगा। तो आपका जो रिजल्ट है बस दो से तीन दिन कभी भी किसी भी वक्त आ सकता है रिजल्ट, हो सकता है कल भी आ जाए रिजल्ट, हो सकता है दो दिन बाद भी आ जाए रिजल्ट, क्योंकि 20 दिन तक आपका सब कुछ रेडी हो चुका है, उसमें बहुत ज़्यादा लोगों को देना नहीं है रिजल्ट, तो इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, कोई वेरिफिकेशन वगैरह नहीं करना, जस्ट, आ, सरकार को करना क्या है, जो कंप्यूटर कंप्यूटराइज्ड होकर जो रिजल्ट आया है बस उसे ऑनलाइन इशू कर देना है, जारी कर देना है, इसमें कोई टाइम नहीं लगता है। तो दो से तीन दिन में मैं जो बोल रहा हूँ वो I think ज़्यादा है, तो बिल्कुल रेडी रहिए और ऑफिशियल साइट बिल्कुल विजिट करते रहिए। जो भी आपका ऑफिशियल साइट यहाँ पे मैं पहले ही बता चुका हूँ कि W W dot Bihar inter edu dot in पे आपको देखना है, या Bihar board online dot in पे भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस दोनों साइट पे ही आपका जो रिजल्ट का अपडेट है, जहां से आप स्क्रूटनी किए थे वहीं से आपका वो आपका रिजल्ट जो है वो खुलने लगेगा। जैसे आप मार्क्स देखते हैं, जैसे आप मार्कशीट देखते हैं ना, बस आपको करना वही होगा कि अपना मार्कशीट देखना होगा और मार्कशीट में ही आपका ऑटोमेटिक जो होगा वो रिजल्ट सुधार करके आ जाएगा, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं कि अलग से आपको सब कुछ दिया जाएगा, उसी रिजल्ट में ना अब जब आप चेक करोगे तो देखोगे पहले मेरा इतना मार्क्स था, अब इतना मार्क्स शो हो रहा है, बस ये चीज़ चेंजिंग मिलेगा आपको, अलग से कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा कि रिजल्ट चेक कीजिए लाइव हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं होगा, बस आपका मार्क्स को चेंज कर दिया जाएगा, ठीक है ना। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.
और इस वीडियो को शेयर जरूर करना, आप लोग शेयर नहीं करते, अधिक से अधिक शेयर करो, सबको फ़ायदा होना चाहिए ना, सब बेचारे बेचैन हैं बिल्कुल, तो सबके पास ये वीडियो को भेज डालो।